हेलो दोस्तों, ये है बी एस सिक्स का एक पार्ट्स जिसको DPF के नाम से जाना जाता है। ये कम्प्लीटली डैमेज हो चुका है और ये डैमेज क्यों हुआ है मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। ये देखिए, ये कम्प्लीटली बी एस सिक्स का साइलेंसर है जिसको हम आपको दिखाने वाले हैं कम्प्लीटली ओपन करके कि इसके अंदर क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों DOC यानी Diesel Oxidation Catalyst के बारे में। सबसे पहले दोस्तों जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से गैसेस आती हैं वो DOC से होकर के उसके बाद दूसरे प्रोसेस में जाती है जिसका नाम है DPF यानी Diesel Particulate Filter. ये देखिए, ये फिल ये जो है ये साइलेंसर बी एस सिक्स के साइलेंसर का दूसरा भाग है जिसको DPF के नाम से जाना जाता है दोस्तों। ये कम्प्लीटली डैमेज हो चुका है और इसके डैमेज होने का रीज़न इसका dozing वाल्व है। ये डैमेज क्यों हुआ? क्योंकि इसके अंदर यूरिया जाता था जिसकी वजह से ये डैमेज हुआ। और यूरिया कैसे जाता था, ये देखिए, ये dozing वाल्व है, इसका हम लोग लीक टेस्ट कर रहे हैं तो इससे ये पता चल रहा है दोस्तों कि ये dozing वाल्व डैमेज है, इसके अंदर से यूरिया लीक हो रहा है। हमने सिस्टम के अंदर प्रोसेस में लीक टेस्ट सेलेक्ट किया हुआ है और लीक टेस्ट में मुझे ये पता चल रहा है कि ये dozing वाल्व लीक कर रहा है। अब लीक कर कर ये यूरिया कहाँ जा रहा था? ये यूरिया जा रहा था DPF diesel particulate filter में। और ये लीक कैसे हुआ, ये ख़राब कैसे हुआ dozing वाल्व? क्योंकि इसका यूरिया का रेशियो 23 था, हमने रिफ्लेक्टोमीटर से नाप कर क्लियर किया था। एंड देखिए इसका बी एस सिक्स के साइलेंसर का तीसरा भाग जिसको यूरिया मिक्सिंग चैम्बर बोलते हैं दोस्तों। ये देखिए इसके अंदर dozing वाल्व फिट होता है और वो dozing वाल्व इसके अंदर यूरिया का छिड़काव करता है दोस्तों। ये तीन नट पे dozing वाल्व को हम टाइट करते हैं इसी तरीके से। एंड इसका इस साइलेंसर का चौथा भाग S C R A S C है दोस्तों। इसके अंदर भी प्रोसेस होता है और इसके अंदर भी एक कैटलिस्ट लगी होती है जिसके अंदर सारे प्रोसेस होते हैं दोस्तों। तो मैंने बी एस सिक्स के सारे साइलेंसर को ओपनली आपको दिखा दिए हैं दोस्तों कि इसके अंदर होता क्या है और मैंने इस साइलेंसर को क्यों खोला था मैं आपको ये भी बता दूं, क्योंकि इसका DPF filter fully damage हो गया था। और वो डैमेज क्यों हुआ था? Dozing वाल्व की वजह से वो डैमेज हुआ था। और dozing वाल्व क्यों डैमेज हुआ था दोस्तों? वो यूरिया, गलत यूरिया डालने की वजह से dozing वाल्व डैमेज हुआ था। तो मैंने सारे रीज़न को क्लियर कर दिया। इसी तरीके से दोस्तों देखिए ये बी एस सिक्स का कम्प्लीटली साइलेंसर है जो कंप्लीट हो रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों ये कम्प्लीटली, अ, मतलब असेंबल किया जा रहा है। अगर एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के साइड से देखेंगे तो सबसे पहले हम, अ, Diesel Oxidation Catalyst देखेंगे, देन उसके बाद हम देखेंगे DPF filter, diesel particulate filter, and उसके बाद यूरिया मिक्सिंग चैम्बर को देखेंगे, देन उसके बाद S C R A S C को देखेंगे दोस्तों। तो इसी तरीके से हमारा बी एस सिक्स का साइलेंसर लगभग कंप्लीट होता है। हमने इसके DPF diesel particulate filter को चेंज कर दिया है दोस्तों और वो अंडर वारंटी चेंज हुआ है। एंड इसके डी-, अ, dozing वॉल्व को भी हमने चेंज कर दिया है, वो भी कम्प्लीटली चेंज हो चुका है। इसी तरीके से दोस्तों हम इसका एक बार ओवर राइट टेस्ट करते हैं। ओवर राइट टेस्ट करने पर पता चलता है ये बिल्कुल ओके है और कम्प्लीटली वर्क कर रहा है दोस्तों। तो इसी तरीके से मैंने आपको बता दिया कि ये बी एस सिक्स का साइलेंसर हमने क्यों खोला था। Okay, thank you.